रात और हिमाचल के नतीजे कॉंग्रेस को जड़ से खत्म कर देंगे जी मीडिया रिपोर्टर रामित प्रकाश से एक्स्क्लूसिव बातचीत में मुख्यमंतर विजे रुपाणी ने का कि हारदिक, अलपेश और जीकनेश की तिकड़ी कॉंग्रेस का काम बिगार देगी वीकेंड जो होता है साटरड़े और संड़े जो है वो बड़ा रिलाक्स होता है लेकिन इस बार का वीकेंड बहुत रिलाक्स, फिल नहीं कर रहे है सबसे ज्यादा रिलाक्स हूं मैं आज क्योंकि चुनाओ, चुनाओ में 14 तारिक तक हम लोग काफी व्यस्त थे अब टुटल चुनाओ खतम हो गया है, फ्री हो गया है, नतीजे भी अच्छे आने वाले है सभी एक्जिट पॉल भी भारतिय जनता पाटी की सरकार बन रही है और कारेकरताओं में भी निच्चे से जो फिट बेगा रहा है अच्छी सरकार बनेगी और ज्यादा से ज्यादा एमेले बीजेपी के चुन कर आएंगे ऐसा सब तरब से समाचार मिल रहा है, इसकी खाफी रिलेक्स है और संडे है ओफिस का थोलबत काम करने के लिए मैं ओफिस में बैठाओं बाकी पुरा रिलेक्स है मैं उस फिलिंग की बात कर रहा था नर्वस एक होती है फिलिंग नर्वस वाली, एक होती है एक्साइटेड वाली मिक्स फिलिंग है या दोनों है, नर्वस भी है, एक्साइटेड भी है अच्छी जबी सफलता नहीं मिलती है तभी निरासा होती है और सपलता मिलने वाली है ऐसा पक्का है इसलिए सभावी कहेगी तकान कुछ नहीं है नर्विस्टनेस भी नहीं है सिर्फ कितनी सीट आएगी उस पर ही सवाल है तो लगता है कि पहले से ज़्यादा सीट आने वाली है अब लगता है एगजिट पूल और फैसलों के बीच में जो ये चर्चाएं है इन चर्चाओं के बीच में जो कॉंग्रेस दावा कर रही है और मुझे तो ये भी किसी ने बताया कि कॉंग्रेस पार्टी के निदाओं ने गुजरात में एक बैठक बीकी कि भाई अगला जो न जो तक कर रहा जो कर बनने वाली है और कॉंग्रेस में कोई एतना ऐसा कोन बनेगा ने ता कोई चर्चा भी ने चल रही है तो ये बात तो सरा सर गलत है सरकार भारतिय जंता पार्टी के बनने जो आतोर है और आप क्या मैंनते हैंसर ये जो तीनों नाम है ये तिकडी है गुजरात की ये इस बार आपके लिए बड़ी चुनावती के तौर पे उभरी गुजरात में सबसे चुनाव शुरू हुआ है तब से ये सब चर्चाय चलती है आप लोगों ने वही चलाया है मैं मानता हूँ कि तिगड़ी आपने जो बताई वही बाद बिगड़ी बनाएंगे कॉंग्रेस के लिए वो बोजारूप बनने वाले है